हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आज के इस लाइव स्ट्रीम पर। हाँ, तो बताइए आप सभी लोग लाइव स्टार्ट हो गई है कि नहीं। आज हम लोग देखेंगे थ्री पीस प्रिन्सेस कट ब्लाउज की कटिंग किस प्रकार से करनी है। तो नाउ आई एम लाइव और इस टॉपिक पे आज बहुत डिटेल डिस्कशन करेंगे। जितने भी लोग लाइव पर आ गए हैं सभी से रिक्वेस्ट है मेरा कि फटाफट आप सभी लोग वीडियो को लाइक करते जाएं और जितनी ज़्यादा संख्या में आप सभी लोग लाइक करेंगे मुझे उतना ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। सबसे पहले जो लोग भी लाइव पर आ गए हैं मुझे बताते जाएँ कि आवाज़ ठीक से आ रही है कि नहीं, वीडियो ठीक से आ रहा है कि नहीं। और जिन भी लोगों को पेपर कटिंग्स वगैरह मंगाना है, डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, आप सभी लोग हंड्रेड परसेंट फिटिंग गारंटी के साथ में कैश ऑन डिलीवरी पर पेपर कटिंग्स मंगा सकते हैं। चाहे आपको किसी भी तरह की पेपर कटिंग की रिक्वायरमेंट हो, डिस्प्ले पे व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आज जो मेजरमेंट हम लोग देखेंगे वो है लंबाई साढ़े चौदह इंच की, चेस्ट चालीस इंच। चालीस इंच के लिए बहुत डिमांड आ रहा था कि सर चालीस चेस्ट का बताइए, चालीस का बताइए। तो चलिए आज चालीस चेस्ट के ब्लाउज की कटिंग देखेंगे। कमर चौंतीस इंच है, शोल्डर पुराने ब्लाउज के नाप पर दस इंच का, सामने गला सात इंच और पीछे गला ग्यारह इंच। एकदम नॉर्मल मेजरमेंट है, कोई बहुत डीपली हम लोग डिस्कशन नहीं करेंगे। आज नॉर्मल बेसिक थिंग्स पे आज चर्चा करेंगे। हमने लिया है डबल फोल्ड का पेपर और इस डबल फोल्ड के पेपर पे चूंकि ये दोनों पेपर अलग अलग हैं, यहाँ पर हम क्या करेंगे, पीछे पल्ला पहले काट लेंगे, उसके बाद सामने पल्ले की कटिंग को करेंगे। ठीक है, तो आपको एक पल्ले में ही, एक पेपर में ही काम आपका चल जाएगा। और कमेंट्स की झड़ी लग चुकी है, बहुत सारे कमेंट्स यहाँ पर लगातार लगातार कमेंट्स आने स्टार्ट हो गए हैं। मुझे कमेंट्स के साथ साथ लाइक्स चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप वीडियो पे आ गए, लाइव सेशन पे आ गए और लाइक वाइक नहीं कर रहे हो तो बिल्कुल मुझे मज़ा नहीं आएगा। मैं एकदम सच बात बता रहा हूँ, मुझे लाइक्स चाहिए एकदम तेजी से। मैं लाइव पर आता हूँ विद इन अ टू मिनट्स, दो मिनट के अंदर हंड्रेड से ऊपर लाइक्स होने चाहिए। एकदम ऐसे लाइक की संख्या देख करके मुझे मजा नहीं आता है। आप लोग जब लाइक he नहीं करोगे तो मैं किसके लिए लाइव सेशन करने के लिए आऊंगा, ठीक है ना। आप लोगों ने बीच में जब मैं फुल एनर्जी के साथ नहीं बोलता था, आप लोगों ने बोला नहीं सर आप एनर्जी के साथ बोलिए, जब आप फुल एनर्जी से बोलते हैं तब हमको मजा आता है। मैं वापस अपना पूरा एनर्जी लेके आ गया, लेकिन आप लोगों ने लाइक करने का जो सिलसिला है वो अपना नहीं सुधारा। देखो अभी भी इतने सारे लोग देख रहे हैं, दो मिनट हो गया लाइव को स्टार्ट हुए और लाइक की संख्या आप खुद देखिए स्क्रीन पे। ये सब चीजें देख करके अच्छा नहीं लगता है मुझे, तो मैं बार बार इस बात को कितना ही बोलूंगा आप लोग को, है ना। प्लीज आप लोग लाइक करें जितने भी लोग जुड़े हैं। चलिए यहां पर मैं कंटिन्यू करता हूं। जैसे हम पीछे पल्ले की कटिंग को सबसे पहले करेंगे, एक ब्राउन पेपर शीट हमने लिया हुआ है, तो स्केल से सबसे पहले हम सीधा निशान लेंगे, ये इस प्रकार से, ठीक है। ये वाला जैसे हमने निशान लिया, और आज का ये लाइव एक घंटे से ऊपर का हो सकता है, ये मैं आप लोगों को थोड़ा सा हिंट दे रहा हूं, एकदम से श्योर नहीं बोलूंगा, टॉपिक के ऊपर डिपेंड करेगा, एक घंटे से ऊपर का ये लाइव हो सकता है। देखो ये हमने निशान लगाया सीधा, उसके बाद लेंथ लेंगे तो लेंथ हमारी साढ़े चौदह इंच की है, तो हम निशान लेंगे साढ़े पंद्रह का। आप सभी लोग जानते हैं कि एक इंच का कंपलसरी मार्जिन किसी भी ब्लाउज की कटिंग में लेना पड़ता है, चाहे वो लेंथ आपने बॉडी से मेजर किया है, चाहे आप वो लेंथ आपने पुराने ब्लाउज से मेजर किया है।
ये मार्जिन लेने के बाद आप सीधा ये निशान मिला लोगे, ठीक है। तो आपकी जो टोटल लेंथ है वो तैयार आनी है साढ़े चौदह ही, हमने साढ़े पंद्रह लिया तो आधा इंच शोल्डर पे जाएगा, आधा इंच नीचे कमर पट्टी वगैरह जो भी आप लगाएंगे, अस्तर पलटाएंगे उसमें जाएगा। Is that clear? अब यहां पे बात आती है शोल्डर की। शोल्डर आपका पुराने ब्लाउज के नाप पर दस इंच है, पुराने ब्लाउज के नाप पर दस इंच है तो एक इंच का मार्जिन लेंगे, वो हो जाएगा ग्यारह, और ग्यारह का हाफ करके साढ़े पांच पर निशान लगाएंगे। अब यहां पे एक बात लोगों के मन में जरूर रहता होगा, पुराने ब्लाउज से हम नाप लेते हैं तो शोल्डर कम क्यों होता है, तो इस टॉपिक पे मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा अभी, ठीक है। ये वाला निशान पहले मिलाते हैं क्योंकि एट the end final निशान तो हमारा यही है, इसको मिला लेते हैं। देखो, जब हम कोई भी ब्लाउज लेते हैं, जो डीप गले का ब्लाउज है, एक ब्लाउज मैं आप सभी के सामने शो करूंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कटोरी ब्लाउज है कि बेल्ट ब्लाउज है कि प्रिंसेस ब्लाउज है, उससे हमें मतलब नहीं है। जो भी ब्लाउज है, जो डीप गले के ब्लाउज होते हैं, उसमें होता क्या है कि ब्लाउज का जो गला है वो फैलता है, ठीक है। ब्लाउज के जो गले हैं वो फैलते हैं, उसकी वजह से शोल्डर को कम से कम रखना पड़ता है। ये बात आप सभी लोग जानते हैं। देखो, लाइव पर इतने सारे लोग आके जुड़ गए, उसके बाद भी लाइक्स की संख्या हंड्रेड पार नहीं हुई है अभी तक। आज सबसे पहला कमेंट आया fun with Chahak and Vidit, thank you so much. Praveen ji हैं, रीना श्रीवास्तव जी, कुणाल वाइटी, सुग्रीव कुमार, रेखा चौधरी, सुरेखा जी, सरोजा सेठी जी, नितिन पवार जी, अर्चना पटेल जी, परी त्यागी जी, उर्वशी पटेल जी, नंदू थोरट और रीना श्रीवास्तव, राइट विद कृतिका, स्वीटी रमन, सीमांचल बिश्वाल, नितिन जी, पीसी छोरा और सरोजा सेठी, हरे हरे कृष्णा विधानी, काजल जाधव, सुरेंद्र शर्मा, अनीता निषाद, प्रवीण जी, परी त्यागी जी, पार्वती यादव जी, अनीता जी, भरत जी, दीपिका कुमारी जी, कृष्णा सोनवाने जी, नितिन पवार जी, दीपा वाडेकर जी, सिम्मी शर्मा, मंजू दीक्षित। नाम लूंगा, बहुत सारे नाम हैं, सभी के नाम अभी नहीं ले सकता, जितना ले पाया उतना लिया, ठीक है। उर्वशी पटेल, ऐसे गेमिंग, अंश यादव, पार्वती यादव, सिम्मी शर्मा, स्वीटी रमन, लक्ष्मी गाडिया, सुरेंद्र शर्मा, नितिन करबरी, देवला साहू, राजकुमार पाल, लीला चौधरी, मधुलिका पांडे, मुतेश जंगेल, रोहिणी भोले, मीनाक्षी जोशी, टेलर टैलेंट, प्रियांशु जी, रोहिणी भोले जी, हसीना जी, अंश यादव जी, शांति कुमारी जी, गौतम पटेल जी, स्वागत है सबका। जय श्री बहन, जितने भी लोग लाइव पर आकर के जुड़ गए हैं। मैं आप सभी लोगों को एक टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर रहा था, वो टॉपिक क्या था? शोल्डर का, ठीक है। तो शोल्डर के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं थोड़ी देर बाद, मैं कुछ देर बाद आप लोग को और इसके बारे में थोड़ा सा गाइडेंस दूंगा, तब तक हम लोग यहां पर कंटिन्यू करते हैं। देखिए, हमने अभी शोल्डर की जैसे बात की, यही जो शोल्डर है बॉडी मेजरमेंट में आपका, जैसे हमने बताया कि मिनिमम डेढ़ इंच हम माइनस करते हैं, तो यहां पर डेढ़ इंच और एक्स्ट्रा होता। अभी हमने जो निशान लगाया वो कितने पर लगाया, साढ़े पांच पे, तो साढ़े पांच का जस्ट डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो सात इंच हो जाएगा, ठीक है। तो इनका जो मिनिमम शोल्डर बॉडी पे आना चाहिए वो लगभग कितना होना चाहिए, चौदह इंच का मिनिमम। ये ज्यादा भी हो सकता है, साढ़े चौदह पंद्रह भी हो सकता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि बॉडी पर ये शोल्डर ज्यादा होते हैं और डीप गले के जो पुराने ब्लाउज नापते हैं उन पर शोल्डर कम होते हैं, ठीक है। अब ये तो हो गया। जब भी आप डीप गले के ब्लाउज बनाते हैं इसमें आप आर्म होल का जो निशान लगाते हैं वो सीधा सीधा आप लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं, यहां पर इस प्रकार से रखेंगे और जैसे 40 इंच चेस्ट है तो आमतौर पे ये जो निशान हम लगाते हैं 6 इंच का लगाते हैं, लेकिन 40 इंच चेस्ट वालों के लिए ये बात भी मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूं कि ऐसा नहीं है कि सभी 40 चेस्ट साइजों में ये निशान 6 इंच पर ही लगेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। कभी-कभी हमें सवा पांच, साढ़े पांच, यहां तक कि 5 इंच पर भी यह निशान लगाने की आवश्यकता पड़ जाती है। जरूरी नहीं है कि हमेशा आप 6 इंच पर ही लगाएंगे, लेकिन 6 जैसे 100 ब्लाउज बना रहे हो ना तो 100 में से 90 के में तो मैं 100% बोलूंगा कि आप आंख बंद करके 90 लोगों के में लगा सकते हो 6 इंच का निशान। लेकिन आप कैसे जानोगे, 100 लोगों का 40 चेस्ट का ब्लाउज बना रहे हो, सभी के मेजरमेंट अलग अलग हैं, तो आप कैसे जानोगे कि किसके में 5 इंच का लगाना है, किसके में सवा पांच का, किसके में साढ़े पांच का, किसके में 6 इंच का, है ना। तो इसीलिए मैं आर्म होल के रिगार्डिंग जो आप लोगों को टिप्स देता हूं उन वीडियोस को आप जाकर के वॉच करना। मैंने बहुत सारी चीजें इसके रिगार्डिंग से आप लोगों को बताया हुआ है, चाहे वो आर्म होल से रिलेटेड हो चाहे शोल्डर से रिलेटेड हो। ऐसा नहीं है कि आंख बंद करके कुछ भी ब्लाउज की कटिंग कर देनी है, आपको पहले फैक्ट्स को समझना है। आपको ये चीज समझना होगा कि आप कहां पर कौन सा मेजरमेंट अप्लाई कर रहे हैं, तो उसका उस ब्लाउज कटिंग पर ब्लाउज रेडी होने के बाद क्या प्रभाव पड़ने वाला है, ठीक है। इन सब चीजों को सोच करके ही आपको स्टेप उठाएंगे। सीधा ये निशान हम आगे बढ़ाते हैं, उसके बाद हम चेस्ट और कमर के बेसिक निशान लगाएंगे। ये देखिए ये वाला निशान, और उसके बाद जो बेसिक मेजरमेंट है चेस्ट कमर, दोनों निशान आपको डाल लेना है। चौथा हिस्सा यहाँ पर लेना होता है, तो जाहिर सी बात है ये आपका चौथा हिस्सा केवल 10 इंच का होगा। आपको बॉडी मेजरमेंट की लूजिंग डालनी नहीं है क्योंकि ये ब्लाउज का नाप है, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं हम कमर पे। कमर जो है वो है आपका 34, तो इसका चौथा हिस्सा लेंगे, इस प्रकार से निशान लगाएंगे। उसके बाद 1 इंच का डॉट लेंगे और फिर यहाँ पर भी सिलाई मार्जिन लेंगे। देखो इतना ज़्यादा बोलने के बाद भी अभी भी लाइक करने वालों की संख्या देखने वालों की संख्या से बहुत कम है, बहुत कम है। ऐसा क्यों होता है ये तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, लेकिन ये सच है। आप लोग भी देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे लाइक्स की संख्या कितनी है।
मैं कुछ नहीं जानता, आज मुझे एक हज़ार प्लस लाइक्स चाहिए जब तक मैं लाइव सेशन पर हूं, तो एक हज़ार से ज़्यादा लाइक आज होने चाहिए। एक हज़ार से ज़्यादा लाइक नहीं होगा तो मैं यहीं बैठूंगा भूख हड़ताल करके और लाइव बंद नहीं करूंगा, ठीक है। तो लाइक की संख्या तेज़ी से बढ़ते रहनी चाहिए। मैं आज बिल्कुल भी लाइक में कमी बर्दाश्त नहीं करूंगा। और कल डायरेक्ट लाइव सेशन पे हम इसी ब्लाउज की सिलाई को देखेंगे, थ्री पीस प्रिंसेस कट blouse की सिलाई को, क्योंकि मैं पहले से ही अनाउंसमेंट कर चुका हूं संडे लाइव सेशन का कि कल के लाइव सेशन में हम इसकी सिलाई देखने वाले हैं और कंप्लीट बताऊंगा किस तरह से सिलना है, क्या करना है। तो अभी जो बैक पोर्शन हम कटिंग कर रहे हैं, सुधा यादव सर आप बोलो मत, अपने आप लाइक पड़ेगी, टेंशन मत लो। नहीं, मैं टेंशन नहीं ले रहा हूँ, वो तो बस बोलना पड़ता है थोड़ा बहुत। टेंशन लाइक के लिए कौन टेंशन लेता है यार, है ना। तो यहाँ पर देखो, ये आर्म होल डाउन और शोल्डर डाउन का जो आपका प्रोसेस है वो आपको कर लेना है इस तरह से। यहाँ पर भी हमको ये निशान ले लेना है आर्म होल का डाउन करके। अब चूंकि ये पीछे का पल्ला है तो इसमें ज़्यादा कुछ काम है नहीं, इसमें आपके दो काम रहेंगे, एक तो गले का और दूसरा आर्म होल का, ठीक है। तो गला जो आप लेंगे 40 इंच चेस्ट है, तो यहाँ पर आप ढाई इंच तक के गले तो आराम से ले सकते हो, लेकिन साथ ही साथ आप इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपका जो पीछे का गला है वो 11 इंच डीप है, बैक ओपन है बहुत ज्यादा, ठीक। तो यहां पर आप इसको सवा दो भी ले सकते हो। ये ऐसा नहीं है कि आपको ढाई लेना है, पौने तीन लेना है, जरूरी नहीं है, कम भी ले सकते हैं, क्योंकि पीछे गला ऑलरेडी हमारा बहुत गहरा है, तो उस हिसाब से बहुत ज्यादा ये फैलेगा। गले की गहराई ग्यारह इंच, तो ग्यारह इंच का निशान इस प्रकार से। उसके बाद स्केल लेकर के इस निशान को हम आगे बढ़ाएंगे और जैसे ये निशान आप आगे बढ़ाएंगे तो गहराई का ध्यान में रखते हुए नीचे गले का फैलाव भी देंगे, एकदम से ज़्यादा नहीं फैलाना। ढाई इंच के बाद आप इसको क्या कर सकते हो, पौने तीन, तीन तक के कर सकते हो, उसे ज़्यादा नहीं फैलाना, नहीं तो शोल्डर से भारी हो जाएगा ब्लाउज, ठीक है। जिनको नोटिफिकेशन नहीं आया वो लेट हो गए। अब मेरा आप सभी लोगों से यहां पर एक प्रश्न है, प्लीज निगेटिव मत लेना मेरी बात को। आप लोग जब आपको पता है कि लाइव सेशन होना है आज, तो आप लोग नोटिफिकेशन का वेट क्यों करते हैं? आपको पता है सैटरडे संडे लाइव होना है तो नोटिफिकेशन कोई ज़रूरत नहीं है वेट करने की, है ना। आपको डायरेक्ट लाइव पे आना चाहिए। देखो गले का ये निशान हो गया, उसके बाद आप गले का राउंडिंग शेप देंगे तो नॉर्मल तरीके से जैसे हम गले का राउंड शेप देते हैं वैसे आपको यहाँ पर दे देना है, ठीक है, ये इस प्रकार से। अब आर्म होल की गोलाई, चूंकि ये पीछे का पल्ला है, सामने पल्ले में एक इंच की दूरी से घूम जाता है, पीछे पल्ले में पौने दो इंच की दूरी से घूमता है। Bhumika Tripathi, thank you so much. Samrat arts, ये देखिए, ये इस प्रकार से हम यहाँ पर राउंडिंग शेप दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये हो गया। ये आर्म होल की जो गोलाई का प्रोसेस है ये मैंने बार बार आप लोग को बताया हुआ है, तो यहाँ पर ज़्यादा डिटेल नहीं जाऊँगा क्योंकि ऑलरेडी सुशांत पवार जी हेलो, बहुत लेट हूँ मैं और तेरह मिनट हो चुका है, पीछे पल्ले की हमने कटिंग नहीं की है। तो अभी हम डायरेक्ट डॉट पे आते हैं। पीछे पल्ले का जो डॉट है बिल्कुल बेसिक है ये भी। प्रीति श्रीवास्तव जी कौन से हेवी चेस्ट के लिए बोल रहे हैं आप? चालीस भी एक हेवी चेस्ट ही है जो मैं बता रहा हूँ आज, ठीक है। इससे ज़्यादा और हेवी चेस्ट आगे बताएंगे ना आप लोग, थोड़ा सा वेट करो, आगे जो लाइव सेशंस होंगे उसमें मैं बहुत डीपली इन सब टॉपिक्स को डिस्कस करूँगा, क्योंकि मेन जो प्रॉब्लम है वो तो हेवी चेस्ट में ही आती है, है ना। नॉर्मल चेस्ट के ब्लाउज तो कोई भी बना लेगा। चालीस इंच चेस्ट है, पीछे का जो डॉट है वो हम ले लेंगे साढ़े चार की दूरी पे, इस तरह से। बेल्ट ब्लाउज पेपर कटिंग से बोट नेक ब्लाउज काट सकते हैं क्या? हाँ काट सकते हो, लेकिन दिमाग वैसे ही उस लेवल का लगाना पड़ेगा। Amrita Paliwal good evening, good night. Siddharaj Patel hello. देखिए आज हमने ब्लॉग चैनल पे लाइव किया और लाइव एंड करने की बारी आई तो वहाँ दोपहर था और मैं गुड नाइट बोल रहा था, ऐसी कंडीशन है। सर आज आपका और रोशनी मैम का लाइव नहीं हुआ था क्या? अमृता पालीवाल आप मिस कर गए, बहुत अच्छा लाइव हुआ था, आप आए नहीं शायद इसलिए आप पूछ रहे हैं। जी एल परमार, कान्हा जी स्वागत है सबका। मैं सबके नाम लूँगा, थोड़ा सा वेट करना। मुझे आज मेरा नज़र लाइक्स की संख्या पे बहुत ज़्यादा है, उतना मज़ेदार तरीके से आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं जितना होना चाहिए, इसलिए तो लाइक बढ़ाइए। नए नए लोग आ रहे हैं, बस एकदम टकटकी लगाए देख रहे हैं, लाइक वाइक कर नहीं रहे हैं, तो मुझे मज़ा नहीं आ रहा। लाइक करो यार, लाइक करो। आजकल तो यूट्यूब ने एक फीचर दे दिया है, वैसे तो आईफोन्स के लिए ये फीचर आया, मैं चेक कर रहा था कल या परसों, और एंड्रॉयड के लिए बहुत जल्दी आ जाएगा। चूँकि हम यूट्यूबर्स हैं तो हमको मालूम होता है क्या क्या फीचर्स हैं, क्या आने वाले हैं। अब जब आप लाइक का बटन दबाओगे ना तो उस लाइक के बटन से कुछ रंग बिरंगी चीज़ें निकलेंगी, तो आपको लाइक करने में मज़ा भी आएगा बहुत, ठीक है। तो अब तो आपको लाइक करना ही पड़ेगा। अभी ये पीछे पल्ले का इतना ही काम है, इसको काट के निकालते हैं, फिर आगे देखेंगे।
ये ऐसे देखो, जब भी आप कटिंग कर रहे होते हो ना तो एक बात का ध्यान रखना, कटिंग करने का जो तरीका है वो बिल्कुल इसी तरह से होना चाहिए। कुछ लोग पेपर को दोनों हाथ में उठा लेते हैं, उसके बाद काट रहे होते हैं, तो वो तरीका बिल्कुल गलत है ना। जब भी आप कटिंग कर रहे हो, चाहे कपड़े को काट रहे हो चाहे पेपर को काट रहे हो, टेबल पे ही रखा होना चाहिए। जमीन पे काट रहे हो तो जमीन पे रखा होना चाहिए, ठीक है। हाथ में उठा के नहीं काटा जाता, वो गलत तरीका है। अगर आप उस तरह से उठा के काटोगे, इधर उधर होगा तो फिर वो आपकी समस्या है। अभी दीपिका कुमारी, शायद मैंने ये सब्यसाची चौंतीस चेस्ट में बता रखा है ऑलरेडी। रिंकी जी बोल रही बेल्ट ब्लाउज PAPER CUTTING से बोट नेक कटिंग बताइए। कोशिश करेंगे बहुत जल्द, बहुत जल्द, ठीक है। ये देखिए पीछे पल्ला हो गया। अब भाई इसी को रख के हमको सामने पल्ला काटना है। लाइव नहीं देखने से कुछ काम अधूरा रह गया ऐसा लगता है। Radha Moni Gogoi, thank you so much. ये देखिए, ये इस प्रकार से हम रखते हैं, थोड़ा ऊपर थोड़ा साइड में रखना है। क्यों रखना है? हाँ, अभी तक जो लाइव हुआ सोलह मिनट का, ये तो आप सभी लोग पहले से जानते हैं, सभी चीजों को जानते हैं, तो ये सोलह मिनट आपके वेस्ट गए हैं। लेकिन आपने ये जो सोलह मिनट वेस्ट किया ना, अब आने वाले दस मिनट में मैं जो आप लोगों को टिप्स दूँगा या जानकारी दूँगा, ये थ्री पीस प्रिंसेस कट blouse की कटिंग के लिए बेहद ज़रूरी है, ठीक है। तो ये पहले पूरा मार्किंग करते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो यहाँ से जितने भी लोग देख रहे हैं, जिनको सीखना है, जिनको मतलब है कटिंग और सिलाई से, कोई छोड़ के जाएगा नहीं लाइव को। एकदम टकटकी लगाए चुपचाप बैठ के देखते रहो। और जो लोग लाइक का बटन नहीं दबाए हैं वो लोग लाइक का बटन दबा दो, नहीं तो मैं यहाँ से सेटिंग कर दूँगा, जो लोग लाइक का बटन नहीं दबाए हैं उनको वीडियो नहीं दिखेगा, ठीक है। पूरा ब्लैंक कर दूँगा, मजाक कर रहा हूं यार, लाइक करो फटाफट। ये हम इस तरह से पूरा मार्किंग कर लेते हैं। मार्किंग करने के बाद मैं यहां पर आप लोगों को थ्री पीस प्रिंसेस कट, अब बहुत से लोगों को थ्री पीस प्रिंसेस कट का मतलब नहीं पता, तो प्रिंसेस कट ब्लाउज में बेल्ट, यही इसका मतलब है, बेल्ट वाला प्रिंसेस कट ब्लाउज, ठीक है। इसी को थ्री पीस प्रिंसेस कट बोला जाता है। ये देखो, इस प्रकार से हम ये निशान लगाते हैं। आर्म होल सबसे पहले सेट कर लेते हैं। ये चीज़ें मैंने बहुत बार आप लोग को बताया है, तो यहाँ पर उतना ज़्यादा डिटेल डिस्कस नहीं करूँगा। जो चीज़ पहले बता रखा हूँ उस पर उतना फोकस नहीं है, ठीक है। इसके बाद ये आर्म होल तो हो गया। इसके बाद हम गले की बात करते हैं। तो गला जो है वो सात इंच का है सामने का, ठीक है। तो सामने गले का भी हम शेप दे देते हैं, नॉर्मल कोई भी गले का यहाँ पर शेप ड्रॉ कर देते हैं, क्योंकि गला भी मैंने बार बार बताया है वो बिल्कुल सेम तरीके से होगा जैसे किसी भी ब्लाउज में आपका होता है। मेन जो खेल है वो उसके बाद का है।
ये इस तरह से हम ये निशान लगा लेते हैं। और आज लाइव पे जुड़ने वालों की संख्या थोड़ी कम नजर आ रही है, ऐसा क्यों? और इतना बोलने के बाद भी लाइक करने वालों की संख्या भी बहुत कम नजर आ रही है, ऐसा क्यों? चौहान तरुणा स्वागत है, पायल यदुवंशी, प्रीति शाह, thanks sir, मुझे यही चाहिए था। अच्छा देखो ये निशान आपके लग गए। अब यहां से आपका मेन प्रोसेस स्टार्ट होता है थ्री पीस प्रिंसेस कट blouse का। सबसे पहला निशान बेल्ट का। बेल्ट आपका, और ये निशान डिपेंड करेगा कि आपको कितना चौड़ा बेल्ट चाहिए, ठीक है। जैसे यहां पर टोटल लेंथ आपकी आ रही है साढ़े पंद्रह, तो आप क्या करेंगे, बेल्ट का निशान आप तेरह इंच से स्टार्ट कर सकते हो आराम से, ठीक है। ये देखिए तेरह इंच, साढ़े तेरह इंच, पौने चौदह, चौदह तक के भी ले सकते हैं अगर आपको बहुत पतला बेल्ट चाहिए तो, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये निशान अभी फिलहाल तेरह इंच का लगाते हैं, ये इस तरह से ये निशान लगाएं, निशान को सीधा आगे इस तरह से बढ़ा लेना है, ठीक है। अब ये निशान बढ़ाने के बाद दूसरा जो निशान है, इंपॉर्टेंट निशान, वो कौन सा रहेगा, डॉट पॉइंट का। डॉट पॉइंट कहां से नापोगे, पुराने ब्लाउज से। कैसे नापना है बार बार मैंने बता रखा है, ठीक है। पुराने ब्लाउज से बॉडी मेजरमेंट लेते हो तो बॉडी मेजरमेंट से और आसानी से नापते बनेगा। आप डॉट पॉइंट को मेजर कर लीजिए। डॉट पॉइंट आपका मान लो कि आ रहा है साढ़े दस पे, तो आप निशान कितने पे लगाओगे, ग्यारह इंच पे। तो ग्यारह इंच पे आपका ये डॉट का निशान लगेगा। अब ऐसा नहीं है कि सबके लिए आप ये ग्यारह इंच पर ही निशान लगाओगे, अगर ऐसा करते हैं तो हमारा ब्लाउज पूरी तरह से खराब हो जाएगा। आपको क्या करना है, आपको हमेशा डॉट पॉइंट का मेजरमेंट लेना है, चाहे आप पुराने ब्लाउज से लें चाहे आप बॉडी से लें। डॉट पॉइंट आपने मेजर किया, उसमें आधा इंच का मार्जिन ऐड किए और वो मार्जिन सहित ये निशान लगाना है, ठीक है। आपके बताए तरीके से आस्तीन बिल्कुल सही आती है प्रीति साथ, thank you so much. देखिए यहां पर ये तो शोल्डर से अस्ति, सॉरी आस्तीन बोला आपने तो मैं भी आस्तीन बोल रहा था। शोल्डर से जो डॉट का दूरी है उसकी बात हो गई। अब जो डॉट के बीच में आपस में दूरी होती है दोनों डॉट के बीच में, वो यहां पर कितनी होनी चाहिए, तो ये आप यहां पर निशान लगा लोगे सवा चार, साढ़े चार, उससे ज़्यादा नहीं जाएंगे। क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि ये प्रिंसेस कट का ब्लाउज है और यहां पे हमको कोई डॉट क्रिएट नहीं करना। प्रिंसेस कट ब्लाउज में कहां कोई डॉट लगता है? डॉट तो लगता ही नहीं है। तो इसमें क्या है, इसमें आपको पफ क्रिएट करना है। पफ क्रिएट करने के लिए कपड़ा काट छाट करना है, तो वो कैसे करना है वो भी बताऊंगा, ठीक है। इस फॉर्मूले से बड़ी चेस्ट का बिल्कुल काट सकते हैं रिंकी सचिन जी, बिल्कुल हाँ आप काट सकते हो। हमारे लिए तो लाइव ही आईपीएल है। ओके, आईपीएल स्टार्ट हो गया सही में? मुझे पता ही नहीं है। मुझे पता होता तो मैं अभी आईपीएल देख रहा होता, लाइव नहीं करता, है ना। चलो बहुत अच्छी बात है, आप लोगों ने बताया आईपीएल स्टार्ट हो गया है, इसलिए शायद लोग कम आ रहे हैं। हो सकता है क्योंकि बच्चे लोग आईपीएल देख रहे होंगे अपने अपने फ़ोन वगैरह पे, तो लाइव देखने नहीं दे रहे होंगे, ऐसा भी हो सकता है। किशोरी शर्मा, है ना, सलोनी सिंह, निशा बालिया। चलो यहाँ पर जो आपका डॉट है उससे थोड़ा ऊपर से आप राउंड शेप देना चालू करते हैं। ये राउंड आप कैसे देंगे, इस तरह से एक इंच के ऊपर से यहाँ पर हम शेप देना चालू करेंगे, ये ऐसे। जितने भी लोग लाइव पर मुझे अभी देख रहे हैं फिलहाल, मेरा सबसे रिक्वेस्ट है आप लोग आज लाइक जल्दी जल्दी करो, इतना फास्ट लाइक करो कि एक हज़ार लाइक्स मेरे लाइव रहते रहते आज कंप्लीट हो जाए, ठीक है। ये शेप आपको देना है, राउंडिंग शेप, जो कि प्रिंसेस कट में नॉर्मल होता है। ये तो हो गया। अब इसके बाद दो चीज़ों पे गौर करना। पहला, जो आपका डॉट पॉइंट है वहां से नीचे ढाई इंच का डिस्टेंस देखना, ठीक है, और ये निशान लगा लेना, ये ऐसे, ये हो गया। अब ये निशान हम इस तरह से आगे बढ़ा लेंगे। दूसरी बात, यहां पर नॉर्मल प्रिंसेस कट की अपेक्षा आप जो डॉट का फैलाव है उसको उतना ज्यादा नहीं रख सकते, लेकिन फिर भी यहां पर आप डेढ़ इंच ले सकते हैं आराम से, डेढ़ इंच, पौने दो इंच, दो इंच तक के जा सकते हैं। बेल्ट वाले प्रिंसेस में भी ये जितना ज्यादा आप लेंगे उतना ही अच्छा होता है, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद या जो आपका ये पॉइंट है ना डॉट का, उस पॉइंट से उस निशान को आपको मिलाना है, ये ऐसे, ये देखिए, ये राउंड शेप आजकल मैं इसको बता रहा हूँ, राउंड शेप में ज़्यादा अच्छे तरीके से फिटिंग आती है, ऐसा लोगों का मानना है और सही भी है। जितना आप उसको राउंड करोगे उतना ज़्यादा इसमें फिटिंग अच्छी आएगी, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आपको राउंड शेप में इसको मिला लेना है। इसके बाद ये हो गया। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि इसमें और कुछ टेंशन ज़्यादा आपको लेने की ज़रूरत है। यही आपका पफ क्रिएशन है। टोटल हमने यहाँ पर जो डॉट लिया वो कितने इंच का लिया, मान लो जैसे हमने यहाँ पर लिया दो इंच का, तो दो इंच आपको कपड़ा चाहिए। कहाँ पर चाहिए? साइड वाले जगह पर चाहिए, ये यहाँ पर। अब ये बात भी आप ध्यान रखना कि भाई जब हमने पीछे पल्ला कटिंग किया था तो वहां पर भी तो डॉट के लिए एक इंच का मार्जिन लिए थे, लिए थे ना, तो वो एक इंच का मार्जिन हमारा काम आ जाएगा। और यहां पर दो इंच और चाहिए कपड़ा, ये यहां से जब ये कट होगा तो दो इंच कम पड़ेगा और एक इंच हमारे पास ऑलरेडी है, तो कितना लेंगे, एक इंच का लेंगे इस तरह से, ठीक है। अब देखिए ये निशान और आपका ये जो निशान है ये मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये इस तरह से, ठीक है। जितने भी लोग अभी तक Dileep Tailors MOBILE APP को डाउनलोड नहीं किए हैं सभी लोग जाकर के डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से, क्योंकि हो सकता है कि आने वाले समय में मैं लाइव करूं तो सिर्फ और सिर्फ Dileep Tailors MOBILE APP पर करूं, यूट्यूब पर नहीं करूंगा, क्योंकि यहां पर नोटिफिकेशन रिलेटेड बहुत ज़्यादा इश्यूज होते हैं और जो लाइव को देखते हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमारे रेगुलर व्यूवर्स देखते हैं, बाकी कोई भी लाइव को नहीं देखता, ठीक है। तो आप सभी लोग दिलीप टेलर्स ऐप को जरूर डाउनलोड करें। अब ये निशान तो हो गया, इसके बाद यहां पे हमको क्या करना है, ऊपर वाला हिस्सा जहां पर आपको ये जो क्रॉस पट्टी और कटोरी बनेगी प्रिंसेस की, इसको ज्वाइंट करने के लिए आपको मार्जिन चाहिए, ठीक है। ये इतना मार्जिन चाहिए, तो यहां पर हम क्या करेंगे, पौना इंच का मार्जिन ऊपर में भी ऐड करेंगे। ये मैं जो टेक्निक बता रहा हूं डायरेक्ट कपड़े पर कटिंग करने का टेक्निक है, ठीक है। डायरेक्ट कपड़े पर काट सकते हो, हालांकि मैं पेपर पर बता रहा हूं, लेकिन आप इसको डायरेक्ट कपड़े पर अप्लाई कर सकते हैं। ये इस तरह से देखिए, ये आपका उस साइड का तो फिक्स हो गया, अब रह गया बात इस साइड का। तो इधर क्या करेंगे, देखिए यहां पर लगभग पौना इंच ऊपर एक निशान लेंगे इस तरह से और ये शेप दे देंगे। बेल्ट का शेप देने के लिए पौना इंच हम लेते हैं ना, वैसे ही, ठीक है। ये हो गया। अब ये बात ध्यान रखना, जो आपका पॉइंट है, जो मैंने कहा डॉट पॉइंट, वहां पर आपका मार्किंग दोनों तरफ लगा होना चाहिए, ठीक है, ताकि हम यहां पर क्या कर सकें, कट लगा सकें, क्योंकि कटिंग करने के बाद हमको यहां पर कट लगाना रहेगा। और अब इसमें कुछ है नहीं, इसको काट के निकालते हैं। काट के निकालने के बाद बेल्ट की कटिंग देखेंगे, तो बेल्ट की कटिंग के लिए इन मेजरमेंट्स को नोट करना पड़ेगा। कितना कितना मेजरमेंट है, सवा तीन, इधर ढाई और इधर ये जो आपका टोटल लेंथ है वो कितना है, ग्यारह इंच। तो सबको नोट कर लेते हैं, सवा तीन, ढाई इंच और ग्यारह इंच, ठीक है, ये हो गया। इसको अब हम काट के निकाल देते हैं। तो चलिए फटाफट इसकी कटिंग करते हैं। और जैसा कि मैंने कहा थोड़ी देर पहले, जिन जिन लोगों को पेपर कटिंग्स की आवश्यकता है, आप लोग हंड्रेड परसेंट फिटिंग गारंटी के साथ हमारे पेपर कटिंग्स मंगा सकते हैं। आपको बहुत अच्छी छूट भी अभी वहाँ पर मिल रही है। Rohini Bhole, I love your teaching sir, thank you so much. तो मैं ये बोल रहा था कि पेपर कटिंग जिन लोगों को चाहिए वो लोग मंगा सकते हैं। डिस्प्ले पे व्हाट्सअप नंबर आप सभी के चल रहा है और अभी अच्छी खासी छूट भी वहाँ पर है, तो आप लोग व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, ठीक है। कैमरा ऑफ हो गया, मैं एक मिनट ऑन कर लेता हूँ। तो कांटेक्ट करें और हंड्रेड परसेंट फिटिंग गारंटी के साथ कैश ऑन डिलीवरी पे आप लोग पेपर कटिंग्स को मंगाइए। पहले से प्रीपेड पेमेंट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, पेपर कटिंग आपके घर पे जाएगा तभी आप पेमेंट करें। ये देखिए इस तरह से हमने इसको काट लिया और ये गले की कटिंग कर देते हैं। ये ऐसे गले की जैसे ही कटिंग करेंगे, इसके बाद हम क्या करेंगे, ये यहाँ से इसको पहले बीच से काटना है। विशाल गुप्ता, मैं न्यू सब्सक्राइबर हूँ, मधुलिका पांडे ने सब्सक्राइब करवाया, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है कि हमारे सब्सक्राइबर्स और बाकी लोगों को बोलते हैं कि आप सर की वीडियोस देखिए। ऐसा मैंने बहुत बार सुना है। कई लोग जब ऑनलाइन क्लासेस करने के लिए या फिर पेपर कटिंग्स मंगाने के लिए फ़ोन करते हैं ना, तो जब कभी मैं कभी किसी से बात कर लेता हूँ तो बताते हैं कि सर हमें तो नहीं पता था, लेकिन हमारी एक फ्रेंड है उन्होंने हमको बताया। तो मुझे ये सुन के काफ़ी खुशी होती है कि आपने ऑनलाइन क्लास किया और बाकी आप लोगों को सजेस्ट कर रहे हैं, और इससे मुझे अपने आप पे बहुत ज़्यादा संतुष्टि मिलती है कि हाँ एक्चुअल में मैं लोगों को बहुत अच्छी ट्रेनिंग दे रहा हूँ। ऑनलाइन क्लासेस में जो हम पेपर कटिंग्स दे रहे हैं वो लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट कर रहे हैं, तभी तो आप दूसरे लोगों को सजेस्ट करते हैं। तो ये सब मुझे सुन करके काफ़ी अच्छा लगता है। और इसी तरह से आप लोग करते रहें, अपना प्यार और सपोर्ट बना के रखें। मैं हमेशा आप लोगों के लिए इसी तरह से मेहनत करते रहूँगा और जितने सारे नॉलेजेस हैं मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करते रहूँगा। ये मेरा आप सभी से प्रॉमिस है। बाकी आप लोग आज लाइव पे ठीक ठाक संख्या में जुड़े हैं, उसके लिए थैंक यू सो मच। और जो लोग अभी तक लाइक नहीं किए हैं यार, लाइक करते जाओ, आधे घंटे का लाइव हो गया है और लाइक की संख्या बहुत कम है, तो लाइक तेज़ी से होते रहने चाहिए। लाइक की संख्या में किसी भी तरह से कमी नहीं आनी चाहिए। बेल्ट की कटिंग करते हैं, फिर कपड़े पर भी हम इसको काट के देखेंगे, और काटना पड़ेगा क्योंकि कल इसका सिलाई करना है, है ना। तो सिलाई करना रहता है तो ज़्यादा टेंशन होता है। तो ये इस प्रकार से मेजरमेंट हमारे पास है बेल्ट का, यहीं पर हम इसकी कटिंग कर देते हैं। नीचे पौना इंच मार्जिन बेल्ट पे बिल्कुल कंपलसरी रहेगा, ठीक है। व्यूअर्स की संख्या कम ज़्यादा कम ज़्यादा हो रही है, पता नहीं ऐसा क्यों है, बट हो रहा है। लोग आते हैं, जुड़ते हैं, फिर चले जाते हैं, फिर जुड़ते हैं, फिर चले जाते हैं। हाँ, अंजू जी बोल रही हैं कि सर आप बहुत अच्छे टीचर हैं, thank you so much. Belt का जो निशान है वो इस तरह से लगना है। बेल्ट की कटिंग भी मैं बार बार बता चुका हूँ, इसलिए यहाँ पर ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। इसको हम काट के निकालते हैं। विपिन कुमार दीक्षित, नेहा जी, ओके, अंकिता सिंह, सुरेंद्र शर्मा, रोहिणी बोले मेरा मैसेज पूरा नहीं पढ़ा आपने, और उसके साथ में रोने का इमोजी, ओके। रोहिणी भोले जी का क्या कमेंट था भाई जो मैंने पूरा नहीं पढ़ा। हाँ, मैं एक भी लाइव मिस नहीं करती हूँ, thank you so much sir. Rohini Bhole ji, मैं सॉरी, मेरे को लगा कि आपका मैसेज उतना ही है, बाकी आपने नीचे स्पेस दे करके लिखा हुआ था, उसको मैं देख नहीं पाया, ठीक है, तो उसके लिए सॉरी। और कविता जैन जी भी जुड़ गई हैं, रंजन डी स्वागत है, सुप्रिया जाधव, पेंडिंग काम बहुत है इसलिए लेट हो जाता है। सुप्रिया जी बहुत बिजी हो गई हैं इसलिए आजकल हमारे लाइव सेशंस को बहुत कम देखती हैं। कविता संतरा, सरिता गुप्ता, दीप्ति शरफ, मामी प्रधान, ममता मुगल। सर स्कोर देखते हैं। अच्छा, आईपीएल की बात अब चालू हो गई है। आईपीएल चालू हो गया है मतलब हमारे लिए अच्छा खबर है। चलिए इसकी कटिंग करते हैं। हमारे लिए अच्छा खबर, अब खैर वो बहुत डीपली नॉलेज हो जाएगा, उसके बारे में मैं यहाँ नहीं बोलूँगा। मैं क्रिकेट अभी कम देखता हूँ, पहले बहुत देखता था। मैं क्रिकेट देखूंगा करके हमारे लिए अच्छी खबर है नहीं बोल रहा हूँ, उसके और दूसरे रीजंस हैं। सिमी शर्मा, पूनम भारती, सत्या बघेल, रोहिणी भोले, सुप्रिया जाधव, शादी का सीजन है जी, शादी का सीजन अब स्टार्ट हो गया है, इसीलिए तो पेपर कटिंग्स को लेकर के आप सभी लोगों के लिए ऑफर लॉन्च किया गया है। ऑफर की वीडियो अभी यूट्यूब पर नहीं आई है, आपको डिस्प्ले पे जो व्हाट्सअप नंबर चल रहा है उस पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको ऑफर मिल जाएगा। पेपर कटिंग का जो ऑफर है वो सब लोगों को मिल जाएगा। आजकल मैं बहुत सारी चीज़ों को ना यूट्यूब से दूर रख रहा हूँ, इसका रीज़न कभी बताऊंगा जब मैं Dileep Tailors MOBILE APP पर लाइव आऊँगा, तो यूट्यूब पर नहीं बताऊंगा। जब हमारे खुद के मोबाइल एप्लीकेशन पर मैं लाइव स्टार्ट करूंगा ना, बहुत जल्दी करने की कोशिश करूंगा, तब मैं वहां पर आप लोगों से डिस्कस करूंगा खुल के, अपने जो दिल की बातें होती हैं वहां पर मैं आप सभी लोगों से बोलूंगा, ठीक है। सुनीता दुदानी बोल रही हैं आज मेरा मैसेज ही नहीं देखा, सॉरी सुनीता जी। देखिए ये हम इस प्रकार से कटिंग करेंगे। यहाँ पर आपका वीडियो देखकर प्रिंसेस कट ब्लाउज बनाना सीखे हैं, बहुत अच्छी बात। देवला साहू, नंदू थोरट बोल रहे हैं मेरे सवाल का जवाब देते तो बहुत अच्छा होता, सबका फ़ायदा होता। हाँ, नंदू थोरट जी का सवाल क्या है मैं खोज लेता हूँ तब तक। आप सभी लोग लाइक करो ना यार, लाइक क्यों नहीं कर रहे? फटाफट आप लोग लाइक करते जाओ, लाइक करते जाओगे तभी तो मज़ा आएगा, अगर लाइक नहीं करोगे तो कैसे मज़ा आएगा, है ना। तो फटाफट लाइक करते जाएं, आप लोग लाइक करेंगे तभी मज़ा आएगा, नहीं तो फिर मैं सोचूंगा कल लाइव करने के लिए। ये इस प्रकार से सभी को बिछा लेते हैं। देखो बहुत से लोगों के प्रश्न होते हैं कि सर जैसे हमारे पास 80 सेंटीमीटर का कपड़ा है, ये बहुत अच्छी टॉपिक मैं उठा रहा हूँ आज। हमारे पास 80 सेंटीमीटर का कपड़ा है और 80 सेंटीमीटर के कपड़े में हम कितने साइज़ तक के ब्लाउज को काट सकते हैं, ऐसा बहुत से लोगों के प्रश्न होते हैं। हमारे पास 70 सेंटीमीटर है, 85 सेंटीमीटर है। तो देखो ये डिपेंड करता है स्लीव्स के ऊपर में। अभी हमने यहाँ पर स्लीव वगैरह नहीं लिया, आमतौर पे। और बहुत से लोग ये भी बोलते हैं सर आप तो बड़े से बड़े साइज का छोटे-छोटे कपड़े में निकाल देते हो। तो भाई मैं स्लीव की कटिंग दिखाता ही नहीं हूँ आपको, ये भी तो आप ध्यान में रखो। आपको साथ साथ स्लीव भी निकालना होता है, और कुछ लोगों के स्लीव किसी के 10 इंच हैं, किसी के 15 इंच हैं, किसी के 20-21 इंच के हैं, तो कहाँ से निकाल लोगे 80 सेंटीमीटर में, उसको भी तो सोचो ना। तो ये सब बातें होती हैं। और नंदू थोरट जी का सवाल नहीं मिल रहा है, तो नंदू थोरट जी अगर दोबारा वो सवाल को आप कॉपी पेस्ट करें तो मज़ा आएगा, ठीक है। Kishori Sharma thank you so much. देखिए ये इस तरह से पूरे पिंस वगैरह हमने कर लिया, ये यहाँ पर भी कर लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसकी कटिंग करेंगे। तो भाई इसको काटने के लिए ऐसा तो नहीं है कि आपको और कुछ एक्स्ट्रा मुझे बताने की ज़रूरत है, क्योंकि मैंने जो कुछ बताया डायरेक्ट कपड़े पर कटिंग का फॉर्मूला बताया। अभी हम खाली इसको काट के रखेंगे क्योंकि कल इसकी सिलाई देखनी है। ये इस तरह से फटाफट फटाफट इसको काट लेते हैं। अब ये सब जो चीज़ें हैं ना, ये थोड़ी सी बोरिंग हो जाती क्योंकि इसको काटना बस तो है, कुछ करना है नहीं। Kavita Jain thank you so much. चलो आज बहुत से लोगों के नाम लूँगा मैं। बिना बेल्ट के बना सकते हैं, हाँ वो नॉर्मल प्रिंसेस कट ब्लाउज है ना, ये बेल्ट वाला प्रिंसेस कट ब्लाउज है, थ्री पीस प्रिंसेस कट blouse, ठीक है। नॉर्मल प्रिंसेस कट ब्लाउज बिना बेल्ट के ही बनते हैं। VD Bhavani thank you so much. ये इस तरह से इसको कटिंग करते हैं पहले। सर फिर आप कैसे निकालते हो बताओ ना, हमारे ब्लाउज में भी आस्तीन कम पड़ जाती है। यही तो मैं बताना चाहता हूँ आप लोगों को। इसके रिगार्डिंग मैं एक आध वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। अभी लाइव पे तो नहीं बताऊंगा मैं कि किस तरह से क्या-क्या करना है, क्योंकि एक्चुअल में मेरे पास अभी 80 सेंटीमीटर का कपड़ा है ही नहीं। मेरे पास जितने भी कपड़े हैं ना सब 1 मीटर और उससे ऊपर के हैं। तो पहले मैं बराबर मेज़र करूंगा, आप लोगों को दिखाऊंगा भी कि हाँ हम मेज़र कर रहे हैं। तो किसी और दिन जब हम लाइव आएंगे ना तब उसको देखेंगे भाई, अभी उसको नहीं देखते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से हमने इसको कटिंग कर दिया है।
और मेरी ख्वाहिश तो आज पूरी होने वाली है नहीं। मैंने बोला कि लाइव रहते रहते अगर एक हज़ार लाइक्स कंप्लीट हो जाते तो मज़ा आता, पहले हो जाता था लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब नहीं होता है। ठीक है, अब नहीं होता है तो अब हम कर ही क्या सकते हैं इसके लिए। मैं सिर्फ आप लोगों से रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, उससे ज़्यादा तो कुछ कर नहीं सकता। बट फिर भी इतने लाइक आप लोग कर देते हैं उसके लिए thank you, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं बोलूँगा। सुनीता दुदानी, मेरी पोती नाराज़ हो जाती है और कहती है आप मुझे टाइम नहीं देते हो और दिलीप अंकल की वीडियो देखते रहते हो। ऐसा बहुत से लोगों के साथ है सुनीता दुदानी जी, सिर्फ आपके साथ नहीं है, बहुत से लोगों के साथ है। और उनको बोलिएगा, और बोलना क्या है, आप उनको भी टाइम दीजिए, नहीं तो वो नाराज़ ही रहेंगी। आप उनको कितना भी समझाएंगे वो नहीं मानेगी। सुचिता जी, पिनाली सोलंकी जी, लेट हो गई, कोई बात नहीं। किशोरी शर्मा बहुत दिन बाद, ओके। नंदू थोरट बोल रहे सभी लोगों को अपने आप लाइक कर देना चाहिए। क्या करें जी, लोगों को समझा समझा के मैं परेशान हूँ, लोग बात मानते नहीं हैं मेरी। आर्म होल चौदह इंच है, गलती से पंद्रह कट हो गया तो ठीक कैसे करें? वेरी नाइस क्वेश्चन, बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है कि आर्म होल अगर चौदह इंच है, गलती से पंद्रह इंच कट हो गया, उसको कैसे ठीक करेंगे? चेस्ट को टाइट कर देंगे तो ये एक सॉल्यूशन निकलता है, लेकिन जैसे ही आप चेस्ट को टाइट करेंगे पहनने में अनकंफर्टेबल होगा, है ना, तो उसका सॉल्यूशन आपको दूसरे तरीके से निकालना पड़ेगा। और वो तरीका क्या है ये मैं किसी और दिन डायरेक्ट उसके ऊपर लाइव करूँगा। बोरहादे संयोजा, आपके वीडियोस देख के कॉन्फिडेंस बढ़ गया, बहुत अच्छी बात है, thank you so much. Santosh Dewangan, ये वीडियो सिर्फ लेडीज़ के लिए, हाँ समझ सकते हो ऐसा। अगर आप जेंट्स हैं, टेलरिंग वर्क करते हैं तो आपके लिए भी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लेडीज़ के लिए है। सत्य बघेल रायगढ़, हेलो। तो देखो ये तो हो गया, साथ ही साथ हम इसके आस्तीन की भी कटिंग कर देते हैं, ठीक है। आस्तीन की कटिंग क्यों?
आस्तीन की कटिंग इसलिए क्योंकि इसको स्लीवलेस तो बनाना नहीं है हमको, आस्तीन का कटिंग करना ही पड़ेगा, तो वो कल बताना पड़ेगा, उससे अच्छा आज ही बता देता हूँ, है ना। तो जो लोग आस्तीन की कटिंग आस्तीन की कटिंग करके पूछ रहे होते हैं उनको आस्तीन का कटिंग का भी नॉलेज हो जाएगा। और छोटा मोटा आस्तीन नहीं काटेंगे, बड़ा आस्तीन काटेंगे। कितने इंच का काट देते हैं, तेरह चौदह इंच का। सिद्धांत जी स्वागत है आपका भी। लक्ष्मी गाडिया जी, मैम का आस्तीन डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा। अच्छा, आज जो लाइव सेशन में उन्होंने पहना था वो वाला ना, कल भी बहुत अच्छा ब्लॉग आने वाला है। देखो ये मुझे बोलना नहीं चाहिए, एक तरह से ये तो मतलब प्रमोशन वाली बात हो जाएगी, लेकिन हमारा जो ब्लॉग चैनल है ना, चैनल का नाम है Vlog With Roshni, उसको आप लोग सब्सक्राइब करके रखो। बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस वहाँ पर हम लोग आप सभी के साथ शेयर करते हैं। आप इसको यूट्यूब पर सर्च करें, सब्सक्राइब करें, डिस्क्रिप्शन पे भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। और फैमिली वीडियोज़ रहती हैं हमारी, तो आप अगर आपको इच्छा है देखने की तो आप बिल्कुल वहाँ पर जा कर के जुड़ सकते हैं। ठीक है, आस्तीन कटिंग करने के लिए चार फोल्ड कपड़ा कंपलसरी है, वन टू थ्री फोर। ठीक है, चार फोल्ड क्यों? क्योंकि दो आस्तीन काटने हैं ना, डायरेक्ट कपड़े पर काट रहे हैं हम। सीधा इस प्रकार से निशान लेंगे, नीचे मार्जिन छोड़ा गया है कितना, एक इंच का। क्यों? ताकि अगर आपको फोल्ड करना है, पाइपिंग लगाना है, कुछ डिजाइन करना है तो उसके लिए वो काम आ जाए। ठीक है, टोटल लेंथ मान लो कि आपको रखना है तेरह इंच का, तो निशान साढ़े तेरह का इस तरह से लगा दो। निशान लगाने के बाद आगे इस निशान को इस तरह से बढ़ा लेंगे। चालीस इंच चेस्ट, आस्तीन गोलाई कितनी होनी चाहिए यहां पर तेरह इंच के अकॉर्डिंग। तो जैसे कि यहां पर हम रख रहे थे टेप को, तो यहां पर देखो होता क्या है, बहुत से लोग इस चीज पे कंफ्यूज होते हैं। आज एक बात मैं इसके लिए थोड़ा सा बताते चलता हूं, आप लोग लाइव पे रुकेंगे? आप सभी से मेरा पहले ये सवाल है, लेट तो नहीं हो रहा ना? आप लोग लाइव पे रुकेंगे? अगर रुकने को तैयार हैं तो बताइए, यहाँ पर मैं कुछ अच्छी अच्छी बातें डिस्कस करूंगा। और यार जो लोग देख रहे हैं प्लीज़ लाइक करो फटाफट, लाइक की संख्या तेज़ी से बढ़ते रहनी चाहिए। ऐसे कम लाइक्स में मुझे मज़ा नहीं आता और कम व्यूवर्स में मज़ा नहीं आता, तो आप लोग लाइक करते रहो तेज़ी से। Sonal Patel, fun with Chahak and Vidit, हाँ आस्तीन में कुछ पैटर्न वगैरह बताइए। नहीं आज नॉर्मल बता देते हैं, बाकी पैटर्न वैटर्न बाद में देखेंगे। मैं ऑलरेडी बहुत परेशान रहता हूँ इन सब चीज़ों के लिए। डिज़ाइन के रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा आते हैं मेरे को, ये डिज़ाइन वो डिज़ाइन, तो आज नहीं फिर कभी। मैं क्या बता रहा था, अक्सर जो लोग ब्लाउज़ बनाते हैं, पुराने ब्लाउज जो कस्टमर दे जाते हैं, उनमें आस्तीन रहता है छोटा।
समझ रहे हो मेरी बात को? और डिमांड कर देते हैं कि हमको तेरह इंच लंबा आस्तीन चाहिए, चौदह इंच लंबा आस्तीन चाहिए, और उन्होंने जो नाप दिया वो कितने इंच के आस्तीन का था? चार इंच के आस्तीन का। तो आप गोलाई कैसे लोगे? है ना कंफ्यूजन भाई, आप गोलाई कैसे लोगे? तो अगर कस्टमर स्वयं आपके पास आई है मेजरमेंट देने के लिए तो आप बॉडी से नाप लीजिए कि तेरह इंच की दूरी पर कितना गोलाई आ रहा है, ठीक है। मान लो कि कस्टमर नहीं आई है, तब के कंडीशन में क्या होगा? तो देखो यहां पर मैं आप लोगों को वो चीज एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले सपोज that मान लिया जाए, गणित के स्टूडेंट मान लेते हैं, मैं भी गणित का स्टूडेंट हूं, मान लो कि ये आस्तीन हमको चार इंच का बनाना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहां पर साढ़े चार का निशान लेंगे, ठीक है, इस प्रकार से। अब ये मैं समझाने के लिए बता रहा हूं ना, ऐसा नहीं कि ये चार इंच का ही काट दूंगा मैं। ये यहां पर समझो साढ़े चार का हमने ये निशान ले लिया। कस्टमर ने जो पुराना ब्लाउज का नाप दिया उसमें इतने लेंथ पर, चार इंच के लेंथ पर आस्तीन की जो गोलाई थी वो कितनी थी, सवा छह इंच की, ठीक है। तो ये सवा छह इंच का हमने गोलाई ले लिया, डेढ़ इंच का आपका ये मार्जिन आता है, ठीक है। अब ये बाकी जो प्रोसेस है उसको मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ इतना ही समझा रहा हूं। अब समझना, आपका जो टोटल यहां पर लेंथ है वो यहां पर कितना है, चार इंच का, और कस्टमर को आपने कमिटमेंट कर दिया, हाँ हम बना देंगे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको पता ही नहीं कि आप बनाओगे कैसे, गोलाई कैसे लोगे। तो मैं यहां पर एक टेक्निक आपको बता रहा हूं। आपके आस्तीन की जो लेंथ है, जैसे यहां पर चार इंच बढ़ रही है, ठीक है, आस्तीन की लेंथ चार इंच बढ़ रही है, तो मिनिमम आपका गोलाई एक इंच कम हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर आपका कितना बढ़ रहा है भाई, यहां पर तो बड़ा डबल आठ इंच नौ इंच बढ़ रहा है, तो यहां पर आपकी गोलाई कितनी कम होनी चाहिए, लगभग दो इंच कम होनी चाहिए। लेकिन क्या ये फॉर्मूला सबके में सटीक बैठेगा? नहीं बैठेगा। तो आप क्या कर सकते हो, जैसे क्योंकि ये आपका फॉल्ट नहीं है, जो आपने मेजरमेंट, अगर आपसे गलती हुई है तो आपका फॉल्ट है, जैसी बात है, अगर कस्टमर ने नाप नहीं दिया तो उनका फॉल्ट है, है ना। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, जैसे वहां पर गोलाई आया आपका सवा छः, तो नीचे आकर के आप ये निशान देखते हैं, ये आपका हो जाएगा सवा पाँच, और नीचे आएंगे तो हमारा ये निशान कितना हो जाएगा, सवा चार। लेकिन हम वो सवा चार नहीं करके कितना लेंगे, साढ़े चार, थोड़ा सा बढ़ा के। क्यों थोड़ा सा बढ़ा के लेंगे डियर? क्योंकि यहां पर अगर धोखे से भी टाइट हो गया तो आपको सिलाई खोलनी पड़ जाएगी, और आपको सिलाई खोलना नहीं है, आपको भले टाइट करना पड़ गया तो आप एक सिलाई और चढ़ा देंगे उसके ऊपर में, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो डायरेक्ट कपड़े पर कटिंग में ना यही दिक्कत होती है, आपको कुछ दिख नहीं रहा होगा, कुछ भी नहीं दिख रहा होगा, चौक वगैरह के निशान अच्छे से नजर नहीं आ रहे होंगे। तो खैर अब कर ही क्या सकते हैं, आधे से ज़्यादा तो हो गया। ये बात हो गई गोलाई की। इस पे टोटल डेढ़ इंच का मार्जिन आप ऐड कर देंगे इस तरह से। एक स्केल लेंगे, डेढ़ इंच ही स्केल होता है, मार्जिन ऐड कर देंगे। अब जो टोटल लेंथ है आपने उधर से लिया, आपको आर्म होल भी तो सेट करना है, तो मैंने आर्म होल के लिए भी फॉर्मूला दिया हुआ है। क्या फॉर्मूला दिए हैं भाई? ये यहाँ पर हम पहले तो तीन सवा तीन इंच का एक निशान लेते हैं यहाँ पर इस तरह से। जो लोग लाइक नहीं कर रहे हैं ना, मैं आप सभी से नाराज़ हो जाऊंगा, बता रहा हूँ, बता रहा हूँ लाइव वगैरह नहीं करूँगा अगर आप लोग लाइक नहीं करोगे तो। लाइक तेज़ी से बढ़ते रहने चाहिए जब तक मैं यहाँ पर हूँ। मुझे पता है एक हज़ार लाइक तो होंगे नहीं, मैं यहाँ पे रोने धोने भी बैठ जाऊँगा ना तो एक हज़ार लाइक नहीं होंगे, मुझे पता है, चाहे मैं कुछ भी करूँ। अभी एकदम से एक डेढ़ घंटा दो घंटा बैठे रहूँगा तब तो भले एक हज़ार लाइक होंगे, वो बात अलग है, तो उतना थोड़ी ना करूँगा ना यार, समझा करो ना आप लोग भी, ठीक है। तो आप लोग लाइक करते जाओ, एक हज़ार नहीं तो सात आठ सौ तो होने चाहिए जब तक हूँ तब तक। देखो मैं क्या बता रहा था, तीन सवा तीन इंच नीचे हम आस्तीन आर्म होल को मेजर करेंगे। फॉर्मूला मैंने क्या दे रखा है कि भाई आपका कोई भी चेस्ट साइज है, आप उसका छठवां हिस्सा लीजिए, छठवां हिस्सा जो भी आ रहा है उसमें आप प्लस वन कर लीजिए। तो उसके अकॉर्डिंग अभी यहां पर क्या बैठेगा, आपका चेस्ट है चालीस इंच का, चालीस इंच का छठवां हिस्सा क्या होगा, फोर्टी डिवाइडेड बाय सिक्स क्या निकल के आएगा, लमसम साढ़े छह इंच, ठीक है, प्लस वन साढ़े सात इंच, यही निकल के आएगा, साढ़े सात का निशान। और ये आपको राउंड फिगर में चलना है। जैसे मान लो कि मैं यहाँ पे साढ़े छह बोला, वो अगर नहीं बैठ रहा है सात ले सकते हो, अगर मतलब साढ़े छह से थोड़ा भी ज्यादा आ रहा है तो आप उसको सात ले लीजिए, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बाद ये निशान हम क्या करेंगे, मिला देंगे, ये ऐसे, ये देखिए अब शायद आप लोगों को क्लियर दिखाई दे, ठीक। उसके बाद आप यहाँ पे शेप दोगे, ये ऐसा, ये कौन सा शेप हो गया, आस्तीन आर्म होल का शेप हो गया। इसको कटिंग करके निकालते हैं, ठीक है।
प्रिंसेस ब्लाउज, प्रिंटेड ब्लाउज को उल्टा रख के काटना होता है क्या? Nice question. आमतौर पे तो ऐसे ही किया जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप उसको उल्टा ही रख के काटें, ठीक है। आमतौर पे उल्टा रख के ही कटिंग किया जाता है, लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि उल्टा रख के ही काटना होता है। अब देखो दिक्कत क्या है, आपने जो ये क्वेश्चन किया इसको मैं थोड़ा सा डिटेल, उतना डिटेल तो नहीं जाऊंगा, लेकिन ये जो दुनिया भर के हम निशान लगा रहे हैं चौक से, अगर सीधे पल्ले में लगाएं, अगर वो निशान नहीं निकला तो दिक्कत में पड़ जाएंगे ना। कस्टमर को जब हम वो ब्लाउज डिलीवर्ड करेंगे ख़राब दिखेगा, इसलिए उल्टी तरफ ये निशान सभी लगाए जाते हैं और उल्टी तरफ फोल्ड करके ही कटिंग किया जाता है। और आप कॉन्फिडेंट हैं कि आप जो निशान लगा रहे हैं वो नहीं दिखेगा बाद में, तो आप सीधा भी रख के काट सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। चाय पी लो आप, रोना मत, चाहे कोई लाइक करे ना करे। अच्छा Bunty Katiya ji thank you so much. नहीं, नहीं रोऊंगा नहीं मैं, उतना भी ख़राब कंडीशन नहीं आया मेरा। Ankit Saha thank you so much. Sangeeta Sharma, आप मेरा कमेंट नहीं लेते हो, सॉरी संगीता जी, बहुत से लोग जुड़े हैं ना इसलिए। अभी आप खुद ही देखिए इतने सारे लोग लगातार कमेंट्स कर रहे हैं, किसका लूँ किसका ना लूँ। सर जेंट्स कॉलर वाला ब्लाउज बताओगे प्रिंसेस कट में सिलाई के साथ? हरिहर लेडीज टेलर, ये कॉलर वाला पैटर्न कहाँ है हरिहर लेडीज टेलर जी? कॉलर वाला पैटर्न रहता तो चलो जेंट्स कॉलर ही बता देता हूँ। अब मेरा घर जाने का टाइम हुआ है तो लोगों के जुड़ने का टाइम हो रहा है। देखो लाइव पे संख्या बढ़ती जा रही है। जो लोग भी लेट से आए हैं ना, सबसे हाथ जोड़ के विनती है लाइक करते जाओ और इतना लेट मत आया करो यार। मैं बार बार बोलता हूँ साढ़े नौ को लाइव करना है तो साढ़े नौ को आया करो ना, साढ़े दस को आते हैं आप लोग। और साढ़े दस को लाइव करता हूँ ना तो लोग साढ़े ग्यारह को आते हैं, ये कंडीशन है, मतलब एक घंटा लेट जाएंगे। ये मैं कोई भागवत कथा का प्रवचन नहीं कर रहा हूं कि आप एक घंटा बाद आएंगे तो आपको कम टाइम बैठना पड़ेगा। एक घंटे का ही तो लाइव करता हूं, किसी किसी दिन तो एक घंटे का भी नहीं करता, और आप एक घंटे बाद आओगे तो क्या मिलेगा आपको। जो लोग लेट से आ रहे हैं वो लोग इस वीडियो को बाद में आप लोग पीछे करके देख लेना, अभी भी पीछे कर सकते हो, बट लाइव का जो मज़ा है वो लाइव में ही आता है। रेणुका जी, अग्रिम ओझा, पायल जी, सुचित्रा जी, सर टाइम ही मालूम नहीं था। ओ ब्रिज नरूला प्रसाद, <laughs> हंस रहे हैं सब लोग। सर सबको आपको जाना पसंद नहीं है। हाँ, अगर आप लोग ऐसा चाहते हो कि मैं एनी टाइम लाइव पे बैठा रहूं, मैं लाइव स्ट्रीम छोड़ के चले जाऊंगा क्या? मैं कर ही क्या सकता हूं बताइए ना आप लोग।
भाई गुड नाइट का मैसेज परी त्यागी का अभी से? परी त्यागी जी रुकिए थोड़ा सा। ये भी gamer coat collar princess cut blouse में बताइए। Okay, coat collar princess cut blouse में बताएंगे निरुपमा महंता, पंकज मैथिली, नितिन पवार, प्रीतम सिंह, पायल पंचल, मेरा नाम क्यों नहीं लेते हो, शशि मिश्रा। छोटे साइज के ब्लाउज में नेक विड्थ सवा दो लेने पर शोल्डर बिल्कुल गले से सटा रहता है, कस्टमर कहता है बहुत पास है। शशि मिश्रा जी आप चाहें तो गले को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। शोल्डर को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा जब आप गले को बढ़ाएंगे। सुप्रिया जाधव, उर्वशी पटेल और अरुणिमा श्रीवास्तव, सर बताइए ना, क्या बताऊं, आपका कमेंट नहीं देख पाया मैं। प्रजापति मैत्री गुड नाइट, राज अमोदे, आजकल ममता मुग्गल, सर ये इंडिया है, यस मुझे मालूम है ये इंडिया है और इंडिया के लोग ऐसे ही होते हैं। विवेक कुमार, टाइम नहीं, टाइम मालूम नहीं था, ओके, मतलब आप सभी लोग नए व्यूवर्स हैं, है ना। अब मैं अपने चैनल पे ना एक बैनर लगा के रखूँगा, शनिवार और रविवार को रात साढ़े नौ बजे लाइव, बड़े बड़े अक्षरों में लिख के रखूँगा ताकि सबको मालूम रहे टाइम। सुभाष पवार, हाय सर जी, योगिता जी, हाँ, आपका कमेंट भगवान खुश रखे आपको हमेशा, thank you so much, आप इतने अच्छे कमेंट किए हैं उसके लिए योगिता जी। और टी एच शिवम, अलका ठाकुर, ऐसे गेमिंग, मीनाक्षी जोशी, मेरे कमेंट्स भी देख लो प्लीज़। आज के लिए सॉरी मीनाक्षी जोशी जी, क्योंकि आज मैं आपके कमेंट्स नहीं ले पाया। बद्रिका पटेल, और आज यस सर मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ गया है, पहले बिल्कुल भी नहीं था। सुरेंद्र शर्मा, हाँ देखो मैंने ना यहाँ पर आकर के यूट्यूब पर आप लोगों को सिर्फ सिखाया नहीं है, मैं यहाँ पर सिर्फ एज अ टीचर काम नहीं कर रहा हूँ, एज अ टेलर काम नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं एज अ मोटिवेटर भी काम कर रहा हूँ। और यूट्यूब पर तो उतना नहीं कहूँगा, लेकिन जो हमारी ONLINE CLASSES हैं वहाँ पर तो मैं बिल्कुल एज अ मोटिवेटर ही आप लोगों को सिखाता हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप उस काम को नहीं कर पाएंगे। करेंगे लेकिन उतने भरोसे के साथ नहीं करेंगे। और जब आप किसी काम को भरोसे के साथ नहीं करते हो ना, तो वो आपका काम सही नहीं होता है। और अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि मैं जो काम कर रहा हूं वो सही है, और ये कॉन्फिडेंस कब आएगा? जब आपके पास नॉलेज सही रहेगी। आपके पास जब नॉलेज सही है तब आपको कॉन्फिडेंस आएगा। और किसी भी काम को जब आप कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं तो 99.9% चांसेस होते हैं कि वो काम आपका परफेक्ट ही होगा, गलत नहीं होगा। यही सब चीज़ें मैं अपने ONLINE CLASSES में सिखाता हूँ, इसीलिए लोग आकर के हमारी ONLINE CLASSES में जुड़ते हैं। लोग मुझसे लगातार यही बोलते हैं कि सर आप इतने कम फीस में इतनी अच्छी ट्रेनिंग क्यों देते हो।
क्यों देता हूं बताऊं, आज दिल की बात बता रहा हूं एकदम खुल करके, क्योंकि मैं चाहता हूं कि, वैसे बोलना नहीं चाहिए किसी को, गरीब से गरीब जो भी जितने भी मतलब लोग हैं सब तक हमारी ऑनलाइन क्लास पहुंचे। हजार रुपए की फीस कोई बहुत बड़ी फीस नहीं है। मैं चाहूं जिस तरह की मैं ट्रेनिंग्स देता हूं ऑनलाइन क्लासेस में, मैं चाहता तो उसकी फीस पांच हजार, सात हजार, दस हजार तक के रख सकता था, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। और हमारे ऑनलाइन क्लास के स्टूडेंट्स यहां पर बहुत से लोग जुड़े होंगे जो लोग कमेंट कर रहे हैं, वो लोग उतना फीस देने को तैयार भी हो जाते हैं, हो जाते हैं ना। जो लोग ऑनलाइन क्लासेस में इनरोल किए हैं उन लोगों से पूछ रहा हूं, सब लोग हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि वहां पर ट्रेनिंग उस लेवल की मिलती है। लेकिन मैं ज्यादा पैसा नहीं लेना चाहता। मैं चाहता हूं कि भाई ऑनलाइन क्लासेस को अरेंज करने के लिए उसके लिए जो मेहनत लगता है, उसके लिए जो कॉस्ट लगता है, उसका सब पैसा मेरा वसूल हो जाए, जो मैं टाइम देता हूं उसका पैसा वसूल हो जाए, और आप लोगों को एक परफेक्ट ट्रेनिंग कम से कम पैसे में मिले। इसलिए मैं ऑनलाइन क्लासेस में इतना ज़्यादा नॉलेज देता हूं और बहुत ज़्यादा मोटिवेशन के साथ देता हूं, क्योंकि जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा तब आप उस कॉन्फिडेंस का फायदा ले सकते हो। और यकीन मानिए, आपके पास टैलेंट कितना भी रहे, ये बात मेरी गौर करना, आपके पास नॉलेज कितना भी रहे, आपके पास टैलेंट कितना भी रहे, अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, आप जीवन भर वो चीज को अपने पास समेट के रखे रहोगे, डर डर के जीते रहोगे और कभी काम नहीं कर पाओगे। बहुत से ऑनलाइन क्लास के स्टूडेंट्स जब मुझे फोन करते हैं ना, बोलते हैं सर मैं इसको कैसे बनाऊं, मुझे डर लग रहा है। तो मैं यही बोलता हूं, अगर आप डर रहे हो तो काम करना छोड़ दो, आप बनाइए, बाकी के लिए तो मैं बैठा हूं ना। मैं सीधा यही बोलता हूं, और आप मानो या ना मानो, मैंने अभी तक सैकड़ों स्टूडेंट्स को यह बात बोला है, मैं बैठा हूं आप बनाइए, और वो लोग बनाते हैं। और आज तक किसी एक स्टूडेंट का कॉल नहीं आया कि सर हमसे ये ब्लाउज खराब हो गया। आज तक किसी एक का भी कॉल नहीं आया, क्योंकि मैं उनके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड कर देता हूं, उनको भरोसा दिला देता हूं, और उनको लगता है कि चलो कुछ दिक्कत हो गई तो सर तो है ही। तो एक तरह से ना मैं बैकअप के रूप में लोगों के साथ जुड़ा हूं, तो उसका वो लोग फायदा लेते हैं जितने भी हमारे ऑनलाइन क्लास के स्टूडेंट्स हैं। और डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, अगर आप लोग भी चाहें ऑनलाइन क्लासेस से जुड़ सकते हैं। ये मैं ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को पैसे कमाने के लिए बोल रहा हूं, आपकी इच्छा है तो जुड़िए, मैं कभी किसी के लिए कोई फोर्स नहीं करता।
ठीक है, डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सएप नंबर चल रहा है, वहीं से आप लोग पूरी डिटेल ले सकते हो। कल 10 बजे से लेकर के शाम को 7 बजे तक आप लगातार फोन करिए, जितना फोन करना है करिए। हमारे मैनेजर को पानी पीने तक का टाइम नहीं मिलना चाहिए, इतना फोन करिए, व्हाट्सएप करिए, जो भी डिटेल लेना है लीजिए, क्योंकि जानकारी लेने का कोई भी फीस नहीं लगता है। आप जानकारी लीजिए ना, जानकारी लो, आपको ज्वाइन करना है करो, नहीं करना है मत करो। PAPER CUTTING के बारे में जानकारी लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो फ्री में सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं ना आप लोगों को जानकारी देने का। जब आप ONLINE CLASSES करना चाहोगे तभी आपको फीस पे करना पड़ेगा। आप PAPER CUTTING मंगाओगे, जब आपके घर पे पहुंच जाएगा तभी आपको उसके पैसे देने पड़ेंगे। ठीक है, तो जानकारी ले सकते हो। और जीवन में जहां भी रहो, जो कुछ भी करो, उसको फुल्ली कॉन्फिडेंस के साथ में करो। अगर आपके पास टैलेंट है तो आपको सिर्फ और सिर्फ कॉन्फिडेंस की जरूरत है और मेरी तरह किसी बैकअप की जरूरत है जो आपको अंदर से एनर्जी दे और अंदर से आपको वो फील कराए कि हाँ एक्चुअल में आप उस काम को कर सकते हो, आप उसके लिए बने हो। सुनीता दुदानी बोल रही हैं क्योंकि आपके अंदर देशभक्ति भरी है इसलिए आप इतना अच्छा कर रहे हैं। Thank you so much. और बहुत ज़्यादा लेक्चर हो गया लंबा चौड़ा, तो आज के इस लाइव स्ट्रीम को यहीं पर एंड करते हैं। My dear, आप सभी लोग इस लाइव स्ट्रीम पर आकर के जुड़े उसके लिए थैंक यू सो मच। इस तरह के जो लाइव स्ट्रीम्स हैं मैं आगे भी आप सभी लोगों के लिए करता रहूंगा। जितने भी लोग जुड़े हैं सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कल ठीक साढ़े नौ बजे आकर के जुड़ना। इसकी सिलाई हम लोग लाइव देखेंगे, ठीक है। हो सकेगा तो कुछ कुछ जो कमर पट्टी दुनियादारी होता है वो सब हम रेडी करके रखेंगे और उसके बाद आप लोग को एक शॉर्ट वे में मैं इसकी पूरी कंप्लीट सिलाई बताने की कोशिश करूंगा। तो जितने भी ये जो कमेंट्स आ रहे हैं प्लीज़ ये लाइव स्ट्रीम हो जाएगा उसके बाद आप लोग कमेंट डाल दीजिएगा, क्योंकि ये लाइव के पूरे कमेंट्स हट जाएंगे, लाइव स्ट्रीम एंड हो जाएगा उसके बाद कमेंट करना तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। बाकी बस आज इस लाइव स्ट्रीम को यहीं पर एंड करता हूं। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूं कल के लाइव स्ट्रीम में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।